तो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो मैंने यार पिछली Realme की वीडियो में आपको बताया था किस तरीके से आप अपने Realme के कोई भी डिवाइस के अंदर कस्टम फॉन्ट डाल सकते हो। इवन आपको एक अच्छा सा मीडियम भी बता दिया था कहां से डाउनलोड कर सकते हो। बहुत ही ईजी मेथड है, अगर आपने नहीं देखी है तो देख सकते हो। लेकिन इस वीडियो में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ Google camera seven point two best working Realme X T के लिए। तो वीडियो को जरूर से लाइक और शेयर कर देना। और आप अगर चाहो तो Realme X T का फोटोग्राफी वाला ग्रुप भी है एक टेलीग्राम पे, ज्वाइन करना है तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे आपको अपडेट्स भी और मिलती रहेंगी, तो लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहीं से क्रेडिट भी गूगल कैमरा को वहीं पे जाता है। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर लो, साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर भी कर देना। तो यहाँ पे इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और ध्यान रखना कुछ सेटिंग्स भी करनी है, तो सेटिंग के लिए भी वीडियो को एंड तक देखते रहना। यहाँ पे ये गूगल कैमरा आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। Google camera seven point two यहाँ पे ये देखने को मिलता है। फिलहाल बेस्ट वर्किंग गूगल कैमरा यहाँ पे है Realme X T के लिए ये, और काफी अच्छे से इसमें फोटो वगैरह भी क्लिक हो जाती है। यहाँ पे अगर आपको एक क्लिक करके दिखाऊं, क्विक स्नैप लेके अपने गणेश जी का, तो टैप करो और यहाँ पे ये क्लिक होने लगती है। और इसकी कुछ सेटिंग्स है आपको जो करनी पड़ेगी परफॉर्म, तभी आपको काफ़ी अच्छे से पिक की क्वालिटी देखने को मिलेगी, वरना यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेगी। पिक की क्वालिटी देख सकते हो काफ़ी अच्छी यहाँ पे <laughs> देखने को मिल जाती है, नो डाउट गूगल कैमरा है तो क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी यहाँ पे मिलेगी। सबसे पहले दिखा दूँ क्या वर्किंग है, तो फ्रंट और बैक कैमरा अच्छे से वर्क कर रहा है। पोर्ट्रेट मोड, जैसे कि मैंने बताया, पोर्ट्रेट मोड के लिए आपको यहाँ पे होना चाहिए कोई सब्जेक्ट, तभी आप पोर्ट्रेट मोड की पिक निकाल पाओगे, तो ये चीज़ ज़रूर से ध्यान रख लेना, पोर्ट्रेट मोड के लिए ऑफ सब्जेक्ट होना चाहिए। और जैसे कि पोर्ट्रेट मोड का पुराना बग है कि अगर आप यहाँ पे पिक को व्यू करते हो तो आपका कैमरा क्लोज हो जाता है, तो ये भी पुराना है, इसमें <laughs> आपको नया बग नहीं मिलता है। इवन यहाँ पे बात करूँ नाइट साइड की, तो वो भी काफ़ी स्मूथली अच्छे से वर्क कर रहा है। बस आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, जो सेटिंग मैं आपको आगे बताऊंगा ना, वो आपको सेटिंग परफॉर्म करनी होगी, तभी आप इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको नाइट साइड में भी पिक देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छे से वर्क करती है। और फिलहाल यही Google camera seven point two है जो कि आपको Realme X T के लिए देखने को मिलता है। यहाँ पे सेवन पॉइंट टू का क्या मतलब क्या नया है सेवन से, तो यहाँ पे आपको एक शेयरिंग का ऑप्शन मिलता है। जैसे ही आप कोई पिक क्लिक कर लेते हो, आप डायरेक्टली यहाँ से इसको शेयर कर सकते हो। प्रोसेसिंग होने के बाद तो अलग अलग ऐप के ऑप्शन भी मिलते हैं, तो जो उस ऐप से भी आप शेयर करना चाहो शेयर कर सकते हो। वीडियो रिकॉर्डिंग मोड में आ जाते हैं, तो इसको अनेबल कर दिया है मैंने और वीडियो रिकॉर्डिंग भी यहाँ पे अनेबल है और वर्क भी कर रही है। Even sixty F P S का भी ऑप्शन इसके अंदर मिल जाता है। स्लो मोशन हर बार की तरह है, लेकिन थोड़ा सा लैगी है तो उसको हम छोड़ देते हैं। गूगल कैमरा या स्लो मोशन के लिए नहीं है, आप उसके लिए <laughs> जो आपका फ़ोन के अंदर दे रखा है ना उसी से रिकॉर्ड करो तो ज़्यादा बेटर आपको देखने को मिलेगा। उसी के अलावा face natural H D R वगैरह देखने को इसके अंदर मिल जाता है। तो overall best working Google camera यहाँ पे रहता है, नो डाउट। अब बात कर लें कि आपको किस तरीके से इसकी सेटिंग्स वगैरह क्या है, क्या चेंज करनी है। तो सबसे पहले तो यार इस ए पी के को इंस्टॉल करना है। ए पी के का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद आपको एफ इन्फो में जाना है और जाने के बाद अगर यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिले स्टोरेज यूजेस में, डेटा आपको यहाँ पे पूरा क्लियर कर देना है। पूरा डेटा क्लियर कर दो, एक बार फोर्स स्टॉप भी कर दो क्या जा रहा है। उसके बाद आपको सिंपली इसे कैमरा को ओपन करना है, सारी परमिशन आपको यहाँ पे अलाउ करनी है, ओके कर दो। और इस तरीके से सिंपली आपको यहाँ पे जाना है सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर आपको कुछ सेटिंग्स हैं जो कि यहाँ पे चेंज करनी होगी। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑप्शन में save location, Google lens suggestion बंद करके और यहाँ पे आप सेल्फी एज प्रीव्यूड कर दो ताकि आपको मिरर इफेक्ट ना मिले, उसको ऑन कर देना है। नीचे अगर आप सोशल शेयर में जाओगे तो यहाँ पे जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाया था कि कौन कौन से ऐप से शेयर हो सकता है, तो इसमें आप ऑफ ऑन कर सकते हो अपने हिसाब से जो भी एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे यूज़ करना है। तीन एप्लीकेशन तक आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे स्टोरीज, टेलीग्राम और व्हाट्सएप मैंने चूज़ कर रखा है, आप अपने हिसाब से चेंज कर पाओगे। और गेस्चर्स में वॉल्यूम की सेटिंग में आप शटर ले लो या जूम ले लो। डबल टैप में आप स्विच कैमरा यहाँ पे ले सकते हो, इवन अगर आपको जूम चाहिए तो वो भी ले सकते हो। तो ये चीज़ सेटिंग चेंज कर देना। कैमरा साउंड अगर आपको बंद ज़्यादा करना है तो बंद कर दो। उसी के अलावा यहाँ पे हम आ जाएं कलर सेटिंग में, तो जी कैम ए डब्ल्यू डी आपको देखने को मिलता है, जिसमें आपको लेना है I M X five eight six and यहाँ पे आपको लेना है पिक्सल थ्री। आप यहाँ पे इसमें पिक्सल थ्री ले लो। उसी के अलावा यहाँ पे आपको I M X five eight six लेना है। सैचुरेशन में आपको यहाँ पे वन लेना है and shadow one point six zero ले लो। सेम आपको फ्रंट कैमरा के साथ भी करना है तो सेम यहाँ पे उसका भी आपको यहाँ पे ऑप्शन कर देना है। नीचे अगर हम आ जाएं तो यहाँ पे एम आई ग्रीन को ऑफ कर देंगे एंड डायनामिक लेवल को विदाउट करेक्शन यहाँ पे कर देते हैं। नीचे आपको लिप प्रेशर आपको देखने को मिलेगा तो उसमें अनेबल कर दो और इसकी कोई सेटिंग को चेंज नहीं करना है। और यहाँ पे ये बैक होके यानी ये सेटिंग सेव हो गई है आपको जैसे ही आप इसको बैक करोगे। सेटिंग में और चलते हैं तो एडवांस का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे ध्यान रखना level camera to A P I full हो आपका और फुल ही इसको रहने देना। और नंबर ऑफ फ्रेम्स यहाँ पे हम सिक्सटीन कर लेते हैं एंड नंबर ऑफ फ्रेम्स यहाँ पे भी हम अनटिल सेवनटीन या ट्वेंटी आप कर सकते हो, तो दोनों जो भी आपको चूज़ करना हो। मैक्सिमम आपको फोर्टी फोर तक जूम आप यहाँ पे कर सकते हो। टू यूज़ लिव आपको यहाँ पे नेवर करना है और लॉन्ग टैप ओपन आपको सेटिंग्स वगैरह जो भी आपको ओपन करनी है कर सकते हो। इसके अंदर कोई भी चेंज यहाँ पे आपको नहीं करना है। एंड डिसेबल कर दो पोर्ट्रेट जूम जो कि आपको काफ़ी अच्छा बेकार रहेगा। और यहाँ पे जो आपको ऑक्सिलरी कैमरा के अंदर वाइड एंगल चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, अनेबल मत करना। अगर आप वाइड एंगल अनेबल कर दोगे तो आपका वर्क नहीं करेगा क्योंकि वाइड एंगल इसमें सपोर्ट नहीं करता है। सो डर्टी लेस वार्निंग भी आप यहाँ पे ऑन कर दो। Photo camera photo resolution full resolution यहाँ पे ऑन करेंगे, फोर के अल्ट्रा एच डी और बिट रेट आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, ऑटो ही रहने दो और आपको कोई चेंज नहीं करना है। तो ये जल्दी जल्दी चेंज मैंने आपको दिखा दिया। आप वीडियो को थोड़ा स्लो करके या बैक जाके देख सकते हो, वरना काफ़ी लंबी वीडियो बन जाएगी। ऊपर से सिंपल यहाँ पे मैं कहूँगा एच डी आर प्लस ही रखो, H D R plus plus पे मत जाना, उसमें वीडियो में टाइम लगता है और अच्छे से क्लिक भी नहीं होती है। तो ये सब बस सेटिंग आपको करनी है और आपके यहाँ पे आ जाएगा काफ़ी अच्छा गूगल कैमरा जो कि Realme X T के लिए देखने को मिलता है। फिलहाल इसके अंदर या वाइड मोड या मैक्रो मोड नहीं देखने को मिलता है, लेकिन आप चौवालीस मेगापिक्सल तक जूम कर सकते हो, जो कि अभी आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कितना, पचपन। ओके, तो पचपन तक गया है। यहाँ पे मेरे पास पिरामिड है, पिरामिड पिरामिड नहीं यार, एफिल टावर है, इसको क्लिक करता हूँ टेन एक्स जूम में, तो देखते हैं कैसी पिक आती है। तो ये टेन एक्स जूम में यहाँ पे प्रोसेस करके क्लिक करी है, काफ़ी लाजवाब पिक आई है <laughs> अगर आप यहाँ पे देखोगे तो। और ये नॉर्मल पिक आपको देखने को मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी मुझे लगा, परफेक्ट शॉट आपको देखने को मिल जाता है इसके अंदर। और बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर और भी अच्छा कोई Google camera Realme X T के लिए आता है तो ज़रूर से मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो अगर आपको कोई दिक्कत है या कोई आपको परेशानी है या किसी चीज़ के बारे में जानना है तो वो सब वहाँ पे आप मुझसे बात भी कर सकते हो। तो फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you in a next video, see ya, bye.